Welcome crypto traders, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। जैसा कि यार आ, कल रक्षाबंधन है तो सबसे पहले रक्षाबंधन के हार्दिक शुभकामनाएं। और यार रक्षाबंधन के साथ साथ मंथ का एंडिंग चल रहा है, यानी कि अगस्त मंथ ख़त्म होने वाला है, September स्टार्ट होने वाला है। और आप लोगों को अभी देखिए अगस्त ख़त्म हो जाने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जाने दीजिए, अभी किसी भी चक्करों में मत पड़िए। September का फर्स्ट वीक आप लोगों के लिए एक लंबी लहर लेकर आएगा, जिसके बारे में मैं आगे आपको बताऊंगा और साथ ही प्रैक्टिकल तरीके से बताऊंगा कि कैसे September का फर्स्ट वीक और सेकंड वीक तो हम हाफ हाफ हम कह सकते हैं, लेकिन फर्स्ट वीक काफ़ी अच्छा आप लोगों के लिए साबित हो सकता है, इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। उससे पहले तीन चार न्यूज़ के बारे में बता दूं कौन कौन से हम कवर करने वाले हैं। सबसे पहले pepe Coin के बारे में बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, मिस मत करना। इसके बाद bitcoin के बारे में एक अपडेट है, उसके बारे में बात कर लेंगे। इसके बाद XRP के ऊपर एक हम बात करने वाले हैं और shiba inu थोड़ा डिटेल में हम समझेंगे। तो इन सभी न्यूज़ को हम कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हम शुरुआत करते हैं क्रिप्टो मार्केट से। गाइज़ यार यहाँ पर अगर आप देखो तो पूरा क्रिप्टो मार्केट अगर आप देखोगे तो इसमें जो ट्रेंडिंग Coin की लिस्ट में pepe Coin सबसे ज़्यादा यहाँ पर सर्च किया जा रहा है, ट्रेंडिंग टॉपिक बना हुआ है। लेकिन ये इसलिए नहीं कि यार सी pepe Coin अब बढ़ेगा या फिर अच्छा प्रदर्शन करेगा, ये इसलिए कि यार जिन लोगों ने होल्डिंग लेके रखी है pepe Coin में वो यार बड़े लॉस में है यहाँ पर, और बड़े लॉस से बचने के लिए वो देख रहे हैं कि कहीं pepe Coin की प्राइस बढ़ जाए तो भैया मैं सेल करके निकल लूँ, बस इसलिए ये सर्चिंग चल रहा है। अगर आप ओवरऑल इसका ग्राफ देखो तो Coin ने यार बहुत ज़्यादा डंप नीचे लगा दी है। ऐसी उम्मीद इनकी टीम से तो नहीं थी, क्योंकि इनकी टीम ने ही यार यहाँ पर जो कथित तौर पर जो यहाँ पर अब शब्द तो मैं यूज़ नहीं कर सकता, जो करा है ना वो गलत है यार, ठीक है। और ये इनकी टीम से उम्मीद नहीं थी और इसी कारण से देखो pepe Coin का भविष्य अधम में लटक गया। वरना मेरा फेवरेट Crypto Currency थी ये pepe Coin, सबसे बेस्ट मानता था मैं, मीम टोकन की कैटेगरी में टॉप पे रखने लग चुका था। shiba dogecoin को भी मैंने पीछे छोड़ दिया था और इसी को मैंने प्रेफर किया था। और आप लोगों को भी कई बार मैंने बताया था यार, भाई सॉरी यार, क्योंकि हम भी देखिए भविष्य का एक्सपेक्टेशन क्या होना है हम उसी के आधार पर जज करते हैं। ये तो नहीं पता यार, हम ईश्वर तो है नहीं कि क्या होगा, हमें पहले से पता। लेकिन इनकी टीम से उम्मीद नहीं थी, क्योंकि जिस टाइप से प्रोजेक्ट था उससे तो लग रहा था कि काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट है। और अभी भी देखिए उम्मीद तो हमने नहीं छोड़ी है, बट यार इनकी टीम ने जो करा है ना घोटाला, वो बहुत बड़ी बात है यार। आप लोगों को मैंने प्रीवियस वीडियो में बता भी दिया है कि क्या करा इन लोगों ने, आपको वो वीडियो देख लेना चाहिए, डबल फालतू बातें रिपीट नहीं करूँगा।
यहाँ पर बिटकॉइन के बारे में बात कर ले तो बिटकॉइन के अगर आप देखो तो अभी अगर मंथ के एंडिंग में इसकी प्राइस यहीं से अगर आप देखो 18 तारीख से ही प्राइस यहीं पर सस्टेन होके चल रही है 25-26 के आसपास, मतलब पच्चीस ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के लगभग यहीं पर मूवमेंट इसकी प्राइस कर रही है। अब ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए सीधी सी बात है, इन्होंने जो एक्सपेक्ट रखे थे बिटकॉइन से वो पूरे नहीं हुए हैं। यहाँ पर ना तो ईटीएफ आया ना कुछ नहीं आया और ये मन मन इस मंथ का एंडिंग चल रहा है और ऐसे में प्राइस यहाँ पर इसी टाइप से मूवमेंट करेगी और ये September के फर्स्ट वीक में या तो नीचे जाएगी या फिर ऊपर जाएगी। देखिए दोनों बातें कह रहा हूँ, September लॉन्च होने दो, अभी कुछ भी मत करो, प्राइस नीचे जाएगी ऊपर जाएगी, अभी Wait करो तभी आपका भला है यहाँ पर, अन्यथा आप फोकट फंस जाओगे। तो यहाँ पर देखिए वही चीज़ें सस्टेन कर रही है, कोई कुछ नहीं कह रहा है। हालांकि एक्सपर्ट तो अभी भी कह रहे हैं कि 26,000 से नीचे प्राइस ज़्यादा चांस है जाने के, ठीक है, क्योंकि अगर आप देखोगे ग्रीन कैंडल के बजाय रेड कैंडल ज़्यादा नीचे दिख रही है और यही चीज़ें यहाँ पर आगे भी दिखेगी, मार्केट नीचे की तरफ जाएगा। तो थोड़ा सा होल्ड रखो, अभी ये मंथ एंड हो जाने दो, उसके बाद देखेंगे क्या करना चाहिए। XRP में भी यही हो रहा है। XRP अच्छा Coin है, आपको September के फर्स्ट वीक में एक थोड़ा बहुत प्रॉफिट आपको बुक इसमें हो जाएगा अगर आप इसी स्ट्रेटजी को फॉलो करते जो बिटकॉइन में करी। यानी कि इसमें भी देखोगे तो वही 7 दिन से मूवमेंट वही हो रहा है, कभी ऊपर जाती नीचे जाती ऊपर जाती नीचे जाती है। बट यही अगर इसका हम बीच का लेवल माने तो यही इसका सपोर्ट लेवल हो जाता है, यही इसका रेजिस्टेंस लेवल हो जाता है। तो यही हो रहा है, तो Wait करो, फिर पॉइंट फिफ्टी वन डॉलर से ऊपर की तरफ XRP मेरे हिसाब से जा सकता है, ठीक है। जैसे बिटकॉइन नीचे जाएगा मेरे हिसाब से, ठीक है, मैं एक्सपर्ट तो नहीं हूँ बट आपको जज कर रहा हूँ जहाँ तक मुझे नॉलेज है। लेकिन इसका जो प्राइस है ऊपर की तरफ जाएगा, XRP फर्स्ट वीक में आपको प्रॉफिट देकर जा सकती है। तो प्राइस अभी थोड़ा सा अगर इसको हम रजिस्टेंस लेवल माने, ठीक, सॉरी इसको सपोर्ट लेवल माने तो इसके थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं और इस ट्रेड लाइन जो फॉलो कर रही है इससे नीचे आ जाता है, तब आप इसमें बाइंग कर सकते हो और फर्स्ट वीक तक का Wait करो, 6-7 September तक फिर सेल कर देना, प्रॉफिट आपको इसमें कुछ ना कुछ मूवमेंट दिखेगी, पॉइंट फिफ्टी फाइव से लगभग ये टच करके जाएगा, ठीक है, ये मेरा मानना है। तो ये XRP में देख लेना। इसके बाद ये देखिए shiba के बारे में बात कर ले। सिबेरियम अगर एक न्यूज को यहाँ पर अगर आप देखें तो सिबेरियम कहीं ना कहीं पुनः प्रारंभ हो गया है और 2.5% चढ़ भी गया था मार्केट। अगर आप यहाँ पर नीचे गौर करें तो जैसे सिबेरियम लॉन्च हुआ तो 1 लाख वॉलेट यहाँ पर देख सकते हैं, 1 लाख वॉलेट यहाँ पर प्राप्त किए हैं 24 घंटे में और 35,000 से ज़्यादा यूज़र कर्ताओं ने इसको देखा है। यहाँ पर आपको 2-3 अपडेट देखने को मिलेगी। 2.5% बढ़ गया shiba. सिबेरियम 5 सेकंड के ब्लॉक समय के बढ़ते यूज़रकर्ताओं के साथ थोड़ा सा चमका था।
शिबेरियम सॉफ्टवेयर समस्याओं का समाधान कर रहा है और भविष्य में नेटवर्क गड़बड़ियों को रोकने का काम कर रहा है। हालांकि अभी वापस वापस देखो तो यहाँ पर मार्केट फिर से देखिए, सॉरी शिबेरियम फिर से क्लोज हो गया है। हो सकता है कुछ अपडेट आए होंगे, लेकिन अगर ऐसे ही करेंगे तो फिर तो यार थोड़ी सी प्रॉब्लम यहाँ पर आ सकती है। लेकिन एक बात है कि अगर इस न्यूज़ को और अगर आप गौर करें तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि शिबेरियम कहीं ना कहीं लेयर टू ब्लॉकचेन मील का पत्थर इनके लिए साबित हो रही है। एक लाख नए वॉलेट अगर यहाँ पर क्रिएट हो रहे हैं तो एक अच्छी चीज़ है, लेकिन इससे shiba की प्राइस में कोई मूवमेंट आपको कुछ खास देखने को नहीं मिला। थोड़ा बहुत ज़रूर ये चढ़ा है दो परसेंट, लेकिन यार ये तो कोई बड़ी भारी बात नहीं है। लेकिन यहाँ पर हम shiba inu में कुछ मैं मान रहा हूँ कि हो सके यार ब्लो अभी इन्होंने जब जिस टाइप से इसको अपग्रेड करा है उसके बाद थोड़ी सी उम्मीद ज़रूर जागी है। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट के हिसाब से थोड़ा बहुत प्रॉफिट आपको मिलता रहेगा, ये मेरे हिसाब से है। लेकिन लॉन्ग टर्म में shiba inu में पैसा अभी मत व्यर्थ गवाओ, कोई मतलब का नहीं है यार। थोड़ा सा शिबेरियम को देख लो यार किस टाइप से कार कर रहा है और ये भविष्य के हिसाब से है या नहीं है, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना, अन्यथा कोई मतलब का नहीं है। यहाँ पर ज़्यादा आपको कुछ प्रॉफिट नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये थी यार मेजर अपडेट्स। आई होप बहुत सारी चीज़ें आपने सीखी होगी, क्या करना चाहिए वो मैंने पूरा बता दिया है। वीडियो को एक दो बार घुमा के देख लेना, आपको सब चीज़ें मिल जाएगी। और यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करा करो यार, चैनल सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नए वीडियो में, गुड बाय।